Hello friends, welcome back to my YouTube channel. इस बार ये प्लांट की छोटी सी शॉपिंग पतिदेव जी अकेले ही करके लाए हैं। जब उत्तराखंड से आ रहे थे तो रास्ते में किसी नर्सरी से इन्होंने ये शॉपिंग की है, लेकिन सभी प्लांट अच्छे लाए हैं, इसलिए मैं खुश हूँ। ये वर्बीना का प्लांट है। ये फ्लावरिंग विंटर्स में करता है और बहुत सारे कलर्स में था, लेकिन ये दो कलर्स लेकर आए हैं, दोनों सुंदर लग रहे हैं। एक पिंक कलर का है, एक वाइट कलर। वाइट कलर तो ऐसा कलर है, इसे किसी के साथ भी रख दो, अल्टीमेट कॉम्बिनेशन बन ही जाता है। पिछली बार जब शॉपिंग की थी तो वाइट के साथ महरून था, वो कॉम्बिनेशन भी इतना ज़बरदस्त था और ये दोनों भी अच्छे लग रहे हैं साथ में। ये सीजनल प्लांट है, यानी जैसे जैसे गर्मी आती जाएगी ये प्लांट सूखता जाएगा। दूसरा प्लांट डहेलिया का है, ये भी फ्लावर प्लांट है और बहुत ही सुंदर फ्लावर है। जिस दिन लाए थे सिर्फ एक ही फ्लावर था, ये दो दिन के बाद की वीडियो है। देखो इसमें दूसरा फ्लावर भी आ गया है, कितना सुंदर लग रहा है। इसमें और भी बडिंग बनी हुई है। तीन से चार दिन में ये बढ़िया फ्लावर बन जाएगा और ये कई कई दिनों तक फ्लावर रहते हैं, बहुत सुंदर लगता है। जब चार पांच फ्लावर हो जाएंगे तो बहुत सुंदर लगेगा ये। और ये कम से कम छः से सात घंटे की धूप मांगता है, मीन्स आजकल पूरे इस मौसम में तो इसे पूरे दिन की धूप चाहिए। सोच रही हूँ इसे इसी पॉट में रहने देती हूँ क्योंकि ठीक ठाक साइज़ है। इस सीज़न चेंज नहीं करती, सॉइल भी बढ़िया है, अदरवाइज़ यही टाइम ब्लूमिंग का है और बेचारा प्लांट पॉट चेंज करने से शौक में चला जाएगा। इनमें से किसी का भी रेट मुझे नहीं पता और इन्हें भी याद नहीं रहता, टोटल याद रहता है बस। और ये तीसरा बेहद खूबसूरत प्लांट poinsettia का है। नाम पर मत जाइए, नाम बेशक से अटपटा है, लेकिन प्लांट आपका दिल गार्डन गार्डन कर देगा। ये प्लांट विंटर में अपनी लीव्स के कलर को चेंज कर लेता है और समर में ये फिर ग्रीन हो जाता है। स्पेशली ये प्लांट यूरोप साइड होता है, इसे वहाँ ईस्टर्न प्लांट भी कहते हैं क्योंकि ये इसी टाइम अपने पूरे स्वभाव पर होता है। मीन्स कलर चेंज करने का ये पावर यूज़ इसी टाइम कर पाता है। ये कई सारे कलर्स में होता है। ये प्लांट मुझे बहुत पसंद आया और ये फोर्थ नंबर का प्लांट है। ये ब्यूटीफुल फ्लावर प्लांट रेनुअनकुलस है। पता नहीं क्यों रोज़ को लोग इतना पसंद करते हैं, बट ये तो मुझे बहुत ही प्यारा लगा। कितना अल्टीमेट कलर कॉम्बिनेशन दिया है नेचर ने इसे। वैसे भी मुझे रोज़ कांटों की वजह से कुछ खास पसंद नहीं है। प्लांट देख के लगता है इसे भी ज़्यादा बड़े पॉट की ज़रूरत नहीं है, मीन्स ये जिस पॉट में लगा हुआ आया है इसी में रहेगा। जब भी नर्सरी जाया करते थे तो पतिदेव बोलते थे कि रोज़ का प्लांट ले लेते हैं, बट मैं अक्सर ही मना कर देती थी। ये जेरेनियम फ्लावर प्लांट है। ये बता रहे थे जब इन्होंने इसे लेने के लिए देखा था तो ये पूरा गुच्छों में फ्लावर से भरा हुआ था, लेकिन जब वहाँ से यहाँ तक आने में गाड़ी में रह रह के बेचारे के सारे ही फ्लावर ही झड़ गए। कुछ यहाँ आकर बच्चों ने छेड़खानी की इसके साथ।
वहाँ अल्मोड़ा में तो बहुत सारे ये प्लांट थे, बहुत ज़्यादा लगे हुए थे और गुच्छों में ऐसे भर भर के निकलते थे ना तो बड़े सुंदर लगते थे। ऐसा लगता है छोटी सी फुटबॉल हो, यहाँ कैसे ग्रो करता है पता नहीं। न्यू बंचेस बडिंग तो कर रहे हैं, फ्लावरिंग स्टार्ट भी हो गई है, ये देखो। एक में हुई है, अब दूसरे भी बडिंग है। कई कई जगह पे है, निकल रही है। अब देखो ये कब तक पूरे खिलेंगे, ये बंच बन भी पाएगा कि नहीं बन पाएगा। ये हमारा छोटू सा सेकुलेंट है, इसके साथ तो और भी बुरा हुआ। जब इसे गाड़ी से उतारा गया तो इसका पॉट अलग पड़ा हुआ था और अंधेरे में प्लांट ढूंढा गया, जो कि निकल कर अलग पड़ा हुआ था। एक्चुअली प्लांट थोड़ा हैवी होता है, लीव्स देखो ना आप। फिर लाकर इसे इसी पॉट में लगाया गया, पर तिरछा लगा हुआ है, बार बार छेड़ना ठीक नहीं है। अगर 10 से 15 दिन में ये ठीक रहा तो इसे ठीक कर दूँगी। ये पहले भी लाई थी जुलाई में, बट 10 दिन में सारे के सारे प्लांट ख़राब हो गए। मैं भी महान थी, सस्ते के चक्कर में सारे सेकुलेंट ही लिए थे और एकदम से वेदर चेंज की वजह से सारे ख़राब हो गए। जगह चेंज होते ही प्लांट थोड़ा शौक में वैसे ही चले जाते हैं। एक्चुअली poinsettia का ये प्लांट इन्हें बहुत पसंद आया, इसलिए ये कलर भी ले लिया। ये भी सुंदर लग रहा है। अगर इसके सारे कलर घर में लगा दिए जाए तो फ्लावर प्लांट की ज़रूरत नहीं है। इसमें कोई ख़ास फ्लावर नहीं होते, बहुत छोटे-छोटे से होते हैं, क्योंकि इनकी लीव्स ही इस प्लांट को खास बना देती है। लीव्स पर थोड़ी मिट्टी लग गई है। नेगेटिव पॉइंट ये है कि इसे शावर भी नहीं दे सकते, इसे कॉटन के कपड़े से गीला करके पोंछना पड़ेगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक।